दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और यहाँ पे देखने वाले हैं कि excel के अंदर जो है आप जो है sudoku का पजल गेम जो है आप किस तरह से डिजाइन कर पाओगे, ठीक है, वो भी आपको एक सटीक मेथड के साथ। उसके लिए हम लोग यूज करेंगे conditional formatting का, और पूरा conditional formatting के अंदर जो है हम लोग यहाँ पे sudoku का गेम जो है यहाँ पे डिजाइन करने वाले हैं। देखिए क्या करना है, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे sudoku में एक्चुअली क्या होता है, आपको जो है नाइन रो होते हैं, ठीक है, और नाइन कॉलम होते हैं। तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले जो यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे। क्या बटन प्रेस करेंगे? शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे और शिफ्ट बटन प्रेस करके राइट एरो को आप रूम करते जाइए, ठीक है। टू हो गया, three four five six seven eight nine, तो नाइन जो है सेलेक्ट हो गया यहाँ पे कॉलम, और नाइन रो भी चाहिए तो आप शिफ्ट बटन प्रेस कर रखिए और डाउन एरो प्रेस कीजिए, ठीक है। तो two three four five six seven eight nine, ठीक है। अभी देखिए क्या हो गया, यहाँ पे नाइन रो सेलेक्टेड हो गया और नाइन जो है रो और नाइन कॉलम जो है सेलेक्टेड हो गया यहाँ पे। अब इसका साइज मुझे फिक्स करना है, तो साइज फिक्स करने के लिए आप क्या करो, यहाँ पे होम टैब में रहना है और होम टैब पे रहने के बाद यहाँ पे फॉर्मेट है ना, आप यहाँ पे फॉर्मेट में जाइए और यहाँ पे लिखा हुआ है रो हाइट, तो रो हाइट पे क्लिक करेंगे तो रो हाइट जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे रो हाइट अभी फिफ्टीन है, तो मैं इसे क्या करता हूँ ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ और इसको कर देता हूँ ओके। तो अभी देखिए रो हाइट इसका ट्वेंटी फाइव हो गया। कॉलम हाइट भी चाहिए यहाँ पे, तो यहाँ पे जो है फिर से वही जाएंगे, फॉर्मेट में जाएंगे और फॉर्मेट में यहाँ पे कॉलम जो विड्थ का जो है यहाँ पे चाहिए ऑप्शन, इस पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद इसको कुछ फाइव रख लेता हूँ और इसको ओके कर देता हूँ। तो देखिए आपका जो कुछ इस टाइप का पजल रेक्टेंगुलर शेप में आ गया है, ठीक है। जब यहाँ पे रेक्टेंगुलर शेप में आ जाता है तो अब क्या चाहिए मुझे, इसका जो फॉर्मेट चाहिए, आउटर बॉर्डर इनर बॉर्डर भी चाहिए। तो यहाँ पे जो है आप ये क्या करो, ये जो फॉर्मेट सेल है ना, यहाँ पे जो इनर बॉर्डर लगा दीजिए, ऑल बॉर्डर लग गया इसमें, और ऑल बॉर्डर के बाद इसको आउटर बॉर्डर थिकर बॉर्डर इसको कर दीजिए, तो यहाँ पे इतना हो गया, ओके। अब क्या चाहिए, इसका जो थ्री थ्री का रो भी है उसको भी आपको रखना है। उसके लिए क्या कीजिए, यहाँ पे जो थ्री वाला कॉलम सेलेक्टेड है ना, इसको सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे थिकर बॉर्डर लगा दीजिए, ठीक है। आप चाहे तो इसको फिर से सेलेक्ट करके यहाँ पे जो थिकर बॉर्डर लगा सकते हो या यहाँ पे भी आप लगा सकते हो थिकर बॉर्डर करके, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक और बता देता हूँ, यहाँ पे क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे फॉर्मेट सेल है ना, यहाँ पे डबल क्लिक कर दीजिए। जैसे ही डबल क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे just one click thicker border लग गया, यहाँ पे वन क्लिक थिकर बॉर्डर लग गया, यहाँ पे वन क्लिक लग गया, यहाँ पे भी one click one click one click. उसके बाद एस्केप बटन पर प्रेस कर दीजिएगा तो यहाँ पे देखिए अभी क्या होगा, यहाँ पे सभी जगह जो है थ्री थ्री का जो है एक, अ, स्क्वायर बन गया, यहाँ पे थ्री थ्री का स्क्वायर बन गया, ये तो डिजाइन हो गया। अब यहाँ पे अगर कुछ टेक्स्ट लिखोगे तो टेक्स्ट का भी फॉर्मेट चाहिए मुझे, तो टेक्स्ट फॉर्मेट करने के लिए आप क्या करो, यहाँ पे पूरा को सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद ये आपको यहाँ पे जो मिडिल वाला है ना, इसको क्लिक कर दीजिए और ये वाला क्लिक कर दीजिए, तो यार ये सेंटर में आ जाएगा आपका टेक्स्ट। और इसको बोल्ड करना चाहते हो तो बोल्ड भी कर दीजिए, वो भी आ जाएगा बोल्ड, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर कुछ चाहते हैं तो इसका जो है, आ, कुछ आप इंक्रीज करना चाहते हो साइज, वो भी इंक्रीज कर दीजिए, ओके।
जब इतना काम हो गया है तो उसके बाद मैं थोड़ा सा यहाँ पे रूल बता देता हूँ sudoku का क्या रूल है। sudoku का क्या रूल है कि मतलब ये जो रो है, इस रो में जो है आप एक ही नंबर लिख सकते हो, इसमें डुप्लीकेट नहीं हो सकता। वन टू नाइन होना चाहिए, या इस रो में जहां भी आप रो लिखोगे उसमें क्या होता है कि वन से नाइन तक ही लिखा जाएगा। आइदर आप यहाँ भी लिखो तो इसमें भी वन टू नाइन ही होगा, वन टू नाइन होगा, इसमें डुप्लीकेट्स नहीं होना चाहिए, इसमें भी डुप्लीकेट्स नहीं होना चाहिए। और क्या रूल है कि इसके अंदर ये स्क्वायर बॉक्स के अंदर भी वन टू नाइन होना चाहिए, इसमें भी डुप्लीकेट्स नहीं होना चाहिए। तो हर एक जगह जो डुप्लीकेट्स को जो है यहाँ पे जो है अरेस्ट करना है, तो मतलब डुप्लीकेट हमको यहाँ पे नहीं एंट्री होना चाहिए। तो उसके लिए क्या करेंगे, आप यहाँ पे सेलेक्ट करो फर्स्ट वाला सेल, इसमें क्या होना, डुप्लीकेट नहीं होता, आप इसमें कंडीशनल फॉर्मेट लगा दीजिए। जैसे ही यहाँ पे देखिए, मैं जैसे ही वन लिख रहा हूं तो यहाँ पे फिर से यहाँ पे वन नहीं होना चाहिए, या इधर यहाँ भी वन नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना, आपको यहाँ पे क्लिक कीजिए, सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेट है ना, यहाँ पे जाइए और हाईलाइट रूल में जाइए और यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। तो देखिए क्या होता है, आपके पास यहाँ पे चेंज क्या है तो कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हो जो भी चाहिए। तो मैं ऐसे रखता हूँ, इसको ओके कर देता हूँ। देखिए क्या होता है, जैसे ही यहाँ पे डुप्लीकेट आप एंट्री करोगे तो यहाँ पे हाईलाइट्स हो जाएगा, यहाँ पे टू के जगह तो यहाँ पे कुछ अलग लिखे तो देखिए यहाँ पे चला गया। ठीक है, तो ये काम कर रहा है। यही फॉर्मेट सेल मुझे नीचे भी चाहिए। आप चाहे तो इसका जो फॉर्मेट सेल का यूज करके भी आप ये कर सकते हो, लेकिन उसमें कभी-कभी एरर आ जाएगा, फॉर्मेट चेंजिंग हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूं, जो फॉर्मेट यहाँ पे किया हूं ना, इस सेल को भी सेलेक्ट करूंगा और सेलेक्ट करने के बाद वही काम यहाँ पे रिपीट कर देता हूं, डुप्लीकेट हाईलाइट सेल डुप्लीकेट वैल्यू। चलिए देखिए कि ये काम कर रहा है कि नहीं। यहाँ पे मैं वन लिखा यहाँ पे, तो यहाँ पे जैसे ही दोबारा यहाँ पे वन लिख रहा हूँ तो हाईलाइट्स हो रहा है। यहाँ पे अगर थ्री लिख रहा हूँ तो यहाँ पे अगर थ्री लिख रहा हूँ तो हाईलाइट्स हो रहा है। यहाँ पे फोर लिखूंगा तो चलिए ये तो काम हो रहा है, ये काम कर रहा है। ये तो मतलब सिंगल रो के लिए आपने यहाँ पे डाल दिया है। ठीक है, यहाँ पे भी देखिए अब क्या होना चाहिए, दूसरा कंडीशन क्या होना चाहिए यहाँ पे, ये सेल मतलब इसमें भी डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए, तो इसमें भी डुप्लीकेट नहीं है। अगर यहां भी कुछ और लिखूं तो इसमें भी डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए, मतलब आप स्ट्रेट इसमें भी आप डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए फिर से कंडीशनल फॉर्मेट डालेंगे। क्या फॉर्मेट डालेंगे, ये सेल को सेलेक्ट करेंगे और इसमें कंडीशनल फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ पे जो है डुप्लीकेट्स वैल्यू को यहाँ पे अरेस्ट करना। देखिए अरेस्ट कर लिया। यहाँ पे भी अगर आप चाहते हो तो यहाँ पे भी आप जो है डुप्लीकेट्स वैल्यू क्या होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। इस तरह करके हम सभी सेल के साथ जो है सभी में ये डुप्लीकेट्स वैल्यू का जो है अपना अप्लाई कर देता हूं।
सेलेक्ट करता हूं और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे क्या है डुप्लीकेट फील्ड, तो ये काम हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या है, सिक्स यहाँ पे भी अप्लाई हो रहा है क्या? अगर मैं यहाँ पे थ्री लिख रहा हूँ, देखिए हाईलाइट्स हो रहा है ऑटोमेटिक, यहाँ पे सिक्स के जगह सेवन हो गया, ओके चलिए काम कर रहा है। यहाँ पे टू अगर के जगह थ्री लिख रहा हूँ तो ओके, यहाँ पे कर रहा है, यहाँ पे फोर होना चाहिए, ओके तो ये काम कर रहा है। और तीसरा कंडीशन क्या है sudoku के लिए कि मतलब आपका जो बॉक्स है ना, इस बॉक्स के अंदर जो है डुप्लीकेट्स नहीं होना चाहिए। जैसे ये वन है तो इसके अंदर एक और वन जो है नहीं होगा, यहाँ पे है इसलिए हो रहा है, यहाँ पे फाइव लिख रहा हूं तो और एक फाइव जो है यहाँ पे और भी फाइव यहाँ पे नहीं हो सकता है, ठीक है। तो उसको किस तरह से अरेस्ट करेंगे, यहाँ पे देखिए एक ही सेल के अंदर फाइव आ गया, तो उसको किस तरह से अरेस्ट करेंगे, उसको भी वही काम, बस इसको सेलेक्ट कीजिए और सेलेक्ट करने के बाद जो यहाँ पे डुप्लीकेट्स को हाईलाइट्स कर दीजिए, देखिए हाईलाइट्स हो रहा है, फिर से वही काम,
और यहाँ पे देखिए आपने डुप्लीकेट्स को हाईलाइट कर दिया, बस वही काम इसको करना है, इसको करना है, यहाँ पे डुप्लीकेट्स को हाईलाइट कर दिया और सही से काम जो है आप कर सकते हो। तो इसमें ऐसे और यहाँ पे देखिए डुप्लीकेट्स को तो ये formatting जो है आप जो है कर सकते हो इसमें डुप्लीकेट्स वैल्यू ओके, और यहाँ पे दिया डुप्लीकेट्स वैल्यू ओके, यहाँ पे दिया, यहाँ पे डुप्लीकेट्स वैल्यू ओके, यहाँ पे दिया डुप्लीकेट्स वैल्यू।
तो अब देखिए कि काम कर रहा है कि नहीं, ये जो है सेल जो है काम कर रहा है कि नहीं, सभी सेल के साथ अप्लाई हो गया। अब देखिए जैसे मैं यहाँ पे फोर लिख रहा हूं तो यहाँ पे हाईलाइट्स हो रहा है, ओके। तो यहाँ पे किस तरह से जो है आपका जो है ये काम करेगा वो आपको पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पे थ्री हाईलाइट्स हो गया, यहाँ पे कुछ और लिखता हूँ, फाइव लिखता हूँ, तो ये इस तरह से आप जो है एक डिजाइन कर सकते हो। यहाँ पे sudoku आप जो है excel में बना सकते हो, किस तरह से बनाया क्या बनाया आपको पता चल रहा है, ठीक है। फाइव हो गया, यहाँ पे क्या होना चाहिए और वन टू थ्री फोर होना चाहिए, तो यहाँ पे फोर लिख दो, फोर भी है, फाइव भी है, सिक्स भी है, सेवन भी है, सेवन नहीं है तो सेवन डालिए। काम कर रहा है, मस्त होके काम कर रहा है। तो आप जो है इस तरह से sudoku Puzzle जो है आप अपने excel में इस तरह से आप बना सकते हैं, ठीक है। किस तरह से बनाया, क्या बनाया, नहीं बनाया आपको पता चला। अगर फिर भी कुछ डाउट हुआ ना तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।